हलो स्टूजिंट्स इस कोईशन में हमारे पास एक एरोमेटिक कंपाउंड है ए जिसका मॉलेकुलर फॉर्मॉला गिवन है जब उसकी रियक्शन हम आयोडीन एंड डाइलूड एनेवेज के साथ करवाते हैं तो उस कंपाउंड का हमें स्ट्रक्चर आइंटिफाय करना है तो चलिए इस कोईशन को सॉल्ब करते हैं अगर हम स्टार्टिंग में बात करें दाइज सी एट एच तेन ओ इसका डिग्री ओपन सैचिरेशन कितना है आई होब आपको कैल्कुलेट करना आता होगा दाइस फॉर इसका डिग्री ओपन सैचिरेशन है फॉर और जब हम इसकी रियक्शन आई टू प्लस एनिवेच के साथ करवाते हैं इट गिव्स यल्लो पीपीट हम सब जानते हैं इस वेरी फिमिस आईडो फॉर्म टेस्ट यह आईडो फॉर्म टेस्ट है इस रियक्शन में हमें चिएच आई 3 ऑप्टेन होता है विच गिव्स यल्लो पीपीट तो हमें पता होना चाहिए कि आईडो फॉर्म टेस्ट कॉनसे ग्रुप शो करते हैं तो हम जानते हैं ऐसे कंपाउंड जिसमें मिथाईल कीटोन ग्रुप हो मिथाईल कीटोन ग्रुप हो वो कंपाउंड हमे पॉजिटिव टेस्ट शो करते हैं और वो कैसे होता है आज डबल बॉंड ओ छी यह जो ग्रुप है इस ग्रुप इस मिथाईल कीटोन तो जिस भी कंपाउंड में जिस भी स्ट्रक्चर में यह मिथाईल कीटोन होगा वो पॉजिटिव आईडो फॉर्म टेस्ट शो करेंग और होना कितना चाहिए था फॉर जिसका मतलब ऑप्शन ए तो हमारा करेक्ट ऑप्शन अंसर नहीं है अब हम देखते हैं ऑप्शन बी अगर मैं ऑप्शन बी की बात करूँ तो उसका स्ट्रक्चर कुछ ऐसा हो बनेगा CH3 जब हम इसकी रेक्शन I2 NaOH के साथ करवाते हैं तो इसमें methyl ketone group तो है नहीं बट I2 और NaOH एक mild oxidizing agent होता है यह करता क्या है यह second degree alcohol को ketone में oxidize करता है जिससे हमें कुछ ऐसा structure obtain होगा अब जब हम इसकी रेक्शन I2 NaOH के साथ करवाएंगे तो हमारे पास इस बार क्या है methyl ketone मिल गया और यह methyl ketone positive hydroform test शो करता है जिससे हमें CHI3 obtain होगा जो हमें yellow PPT देगा और साथ ही साथ में हमारे पास carboxylate INB obtain होता है तो option B में degree of unsaturation कितना है 4 और यह positive hydroform test भी देता है तो इसका मतलब हमारा correct option कोई सा होगा option B अगर मैं option C की बात करूँ इसमें methyl ketone present नहीं है और जो alcohol है वो है primary alcohol जो की oxidation के बाद हमने क्या देगा aldehyde और aldehyde हम जानते हैं आइड़ोफार्म test शो नहीं करते जिसका मतलब C क्या होगा incorrect option D में भी methyl ketone भी नहीं है और नहीं oxidation के बाद हमें methyl ketone obtain होगा तो इसका मतलब यह भी क्या होगा negative hydroform test शो करेगा तो D भी incorrect होगा तो correct option होगा option B Thank you